तो स्वागत है दोस्तों, मैं हूं आपके साथ RK Technical. इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आप किस तरीके से जो आईफोन में Dynamic Island का फीचर आया है। जी हाँ दोस्तों, कुछ इस प्रकार से मेरे स्क्रीन में आपको देखने को मिल रहा है। इसको आप अपने डिवाइस में कैसे एनेबल कर सकते हैं, इस प्रकार से कैसे दिखा सकते हैं। जो दोस्तों बहुत ही कमाल का वीडियो होने वाला है। वीडियो को इसे लाइक कर दीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए, तभी आपके में ये समझ आएगा कि किस तरीके से मैंने इस फीचर को एनेबल किया है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स पर टाइप करना है Dynamic Island. जैसे ही आप Dynamic Island यहाँ पर सर्च करेंगे आपको कुछ इस प्रकार से ऐप देखने को मिलेगी। इस ऐप को आपको दोस्तों इंस्टॉल अपने डिवाइस में कर लेना है। देख लीजिए ध्यान से, ये कुछ two point seven eight M B का ऐप है दोस्तों। इसी ऐप को आपके डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से ये ऐप है। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से देखिए, तभी ये ट्रिक आपके में काम करेगी। तो आपको क्या कर लेना है, ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ये देखिए डायनेमिक स्पॉट नाम की एक ऐप है। यहाँ पर आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है दोस्तों। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ मेन सेटिंग शुरू होती है। यहाँ पर आपको फर्स्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद ऑल पे यहाँ पर आपको ऊपर में क्लिक करके कर देना है दोस्तों डन। डन करने के बाद नेक्स्ट आता है नोटिफिकेशन एक्सेस का। नोटिफिकेशन एक्सेस में दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा नीचे में डायनेमिक यहाँ पर स्पॉट का, इसको आपको परमिशन दे देना है अलाउ करके। उसके बाद दोस्तों आता है आपका ड्रॉ ऑन स्क्रीन, इस पे भी आपको क्लिक कर लेना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इस ऐप में आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा डायनेमिक स्पॉट का यहाँ पर ऑप्शन, इसको आपको एनेबल कर लेना है। मैं कर लेता हूँ ओके पे क्लिक, आपको भी ओके पे क्लिक कर लेना है दोस्तों। ये परमिशन देने के बाद कुछ इस प्रकार से तीनों टिकट होंगे। उसके बाद आपको दिखेगा नेक्स्ट का ऑप्शन और डन का ऑप्शन। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये हमारा सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर चले जाना है बिहेवियर पे। बिहेवियर पे आपको फर्स्ट ऑप्शन ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में आ जाना है और नीचे आने के बाद आपको दिखेगा दोस्तों आफ्टर this time और नीचे में दिखेगा आफ्टर this time. तो यहाँ पर आपको इन दोनों को दोस्तों वन मिनट और थर्टी सेकेंड पे बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद दोस्तों अपीयरेंस में आपको यहाँ पर शो बॉर्डर पे आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं करेंगे तो भी चलेगा। और इसके बाद दोस्तों इसमें और कुछ नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर ये दिख जाएगा एक पोजीशन का ऑप्शन। पोजीशन पे दोस्तों आप अगर इसको नीचे लाना चाहते हैं तो नीचे ला सकते हैं, ऊपर ले जाना चाहते हैं तो ऊपर ले जा सकते हैं। कुछ इस प्रकार से मैं दिखा देता हूँ। पोजीशन वर्टिकल पे आप जैसे क्लिक करेंगे ये देखिए हमारा ऊपर चला गया, नीचे करेंगे तो वो नीचे आ जाएगा। तो किस इस प्रकार से दोस्तों अपने हिसाब से आप इस इसकी पोजीशन को बढ़ा सकते हैं, नीचे ला सकते हैं, ऊपर ले जा सकते हैं। इस प्रकार से आप भी अपना सेटअप कर लीजिए। सेटअप करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको राइट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये सक्सेसफुली, ये देखिए हमारा सक्सेसफुली एनेबल हो चुका है। अब जब भी आपका कोई नोटिफिकेशन आएगा तो ये पॉपअप करेगा दोस्तों। ये Dynamic Island कुछ इस प्रकार से आपको शो करने को देखने को मिल रहा है। ये देखिए कितना कमाल का लग रहा है दोस्तों। आप भी अपने डिवाइस में बहुत ही आसानी से इसको एनेबल कर सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट, चलो सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।